हाई फ्रैंज तो दोस्तो क्या आपके पास भी इंस्टाग्राम प्रोफाइल है और किसी रिजन की वज़े से आप उसको डिलीट करना चाहते हैं दोस्तो कोई भी एक reason रहता है delete करने का profile तो यहाँ पे आपको नहीं पता है और option ही नहीं मिल रहा है कि instagram में हम आमारा profile कैसे permanently delete करें जी हाँ instagram ऐसा application है दोस्तो जहाँ पे आपको login easily करवा लेता है लेकिन जब आपको अपनी profile delete करवा नहीं होती है तो वो option आपको easily available नहीं करवाता application में तो यहाँ पे थोड़ा tricky है दोस्तो instagram की application delete करना लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको बताऊंगा simple steps जहाँ पे आप 2 minute में आप अपना जो instagram का profile है वो permanently delete कर देंगे जी हाँ दोस्तो यहाँ पे instagram ने बहुत ही complicated बना के रखा है जब आप अपने profile delete करना चाहते हैं तो पहले क्या होता था कि पहले आपको एक web application पे जाना होता था browser में आपको website में open करना है और वहीं से आपको delete करना होता था लेकिन अब आप यहाँ से mobile app से ही delete कर सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा simple तरीका जहाँ पे आप अपना profile delete करेंगे simple तरीके से easy तरीके से तो चलिए दोस्तो profile delete करते हैं easy way से तो दोस्तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं हमारे light demo की तरफ जहाँ पे आप सीखेंगे कि Instagram की profile कैसे delete करनी है तो live demo शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं दोस्तो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो अब भी के अब भी subscribe कर लिजिए ताकि आने वाले दिनों में आपको ऐसे videos मिलते रहेंगे तो अब हम आज़े हैं हमारी mobile screen पे तो चलिए Instagram open कर लेते हैं Instagram open करने के बाद दोस्तो आपको कुछ ऐसा आपका profile देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे दोस्तो आपको क्या करना है यह जो 3 line वाला जो setting का button है उसके उपर आपको click कर देना है चलिए click करते हैं अब click करने के बाद दोस्तो आपको ऐसा interface pop up message दिखाया जाएगा तो यहाँ पे आपको click करना है settings and privacy पे चलिए click करते हैं Settings and privacy पे click करने के बाद आपको कुछ यहाँ पे ऐसा interface मिल जाएगा तो यहाँ पे आप जैसे के देख सकते हैं बहुत सारे options available हैं तो यहाँ पे आपको इसके उपर click करना है account center ठीक है इसके उपर click कर देंगे हम account center के उपर click करने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पे आजाना है personal details के उपर ठीक है personal details के उपर click कर देंगे हम personal details के उपर click करने के बाद दोस्तो आपके पास यहाँ पे account center में एक से ज़्यादा profile हो सकती है तो कौन सी profile आपको delete करनी है वो आप यहाँ पे check कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे अब अपना third option है account ownership and control manage your data, modify your legacy contact and deactivate or delete your accounts and profile तो यहाँ से आप delete कर सकते हैं दोस्तों तो इसके उपर click कर देंगे अब account ownership and control यहाँ पे click करने के बाद दोस्तों आपको एसा interface अब देखने को मिल जाएगा account ownership and control deactivation और deletion तो इसके उपर click कर देंगे इसके उपर click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपने जितनी profiles बनाई होगी वो सारी profiles यहाँ पे आ जाएगी तो आपको कौन सी profile delete करनी है उसके लिए आपको choose कर लेना है ठीक है तो profile के उपर choose करेंगे जो delete करनी है हमें click करने के बाद दोस्तों अब आपको कुछ ऐसा interface यहाँ पे देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे Instagram बोल रहा है deactivating or deleting your Instagram account if you want to take a break from Instagram you can temporarily deactivate this account if you want to permanently delete your account let us know you can only deactivate your account once a week ठीक है अब क्या करना है दोस्तों पहला वाला तो option है यहाँ पे अगर आपको temporarily आपको deactivate करना है यह थोड़े दिन तक यह deactivate रहेगा बाद में आप वापिस activate कर सकते हैं second option है permanently आपको delete कर देना है तो permanently delete करने के लिए आपको यहाँ पे continue कर देना है continue के button पे click करने के बाद Instagram आपसे password पूछेगा ठीक है password पूछने के बाद आप वहाँ पे enter कर देंगे और यहाँ पे आपका account delete हो जाएगा permanently तो यहाँ पे दोस्तों बाद में वापिस recover नहीं होगा यह account देखिए यहाँ पे warning message दिया है deleting your account is permanent when you delete your Instagram account your profile, photos, videos, comments, likes, followers will be permanently removed if you would like to take a break you can temporarily deactivate your account तो यहाँ पे दोस्तों पूरा का पूरा profile में सब कुछ चला जाएगा वापिस recover नहीं होगा तो wisely आप चोज़ किजिए temporary करना है permanent तो बहुत ही simple है दोस्तों आप भी करके देख लेजिए आपको कुछ problem हो रही है, कुछ समस्या है तो मुझे comment box में comment करना ना भूले मैं सब लोगों को reply करने की कोशिस करता हूँ तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही मिलेंगे अगले interesting वीडियो में तो तब तक के लिए आप सम लोग खुश रहे, स्वस्त रहे, ज्यादा से ज्यादा earning कीजिए मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत झाल